हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel captain shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं और उसे रोजाना चलाते हैं तो अगर आप अपने फेसबुक पर follow का ऑप्शन लाना चाहते हैं add friend की जगह पर, तो दोस्तों आप कैसे ला सकते हैं, अपने फेसबुक प्रोफाइल पर आप follow का ऑप्शन ऐड कर सकते हैं। तो कैसे कर पाएंगे, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो आप कैसे कर पाएंगे, तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना। मैं दोस्तों पूरा का पूरा आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ कि add friend की जगह आप follow का ऑप्शन कैसे ला सकते हैं। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, यहाँ से लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में आएगा बेल आइकन घंटा, आप उस पर टच करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए। इतना काम करने के बाद ये वीडियो आपको जैसा लगे हमें कमेंट करके जरूर बताना, या आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने प्ले स्टोर से आप अपने फेसबुक को अपडेट कर लीजिए। जैसे ही आप अपने फेसबुक को अपडेट कर लोगे तो आपको करना क्या है, अपने फेसबुक को ओपन कर लेना है। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पे दिखा देता हूँ, मैं अपने फेसबुक को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद पहले मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे फेसबुक पे प्रोफाइल पर add friend लिखकर आ रहा है या दोस्तों यहाँ पे follow लिखकर आ रहा है। तो मैं दोस्तों यहाँ से आपको दिखा देता हूँ, थ्री डॉट पे क्लिक करके my profile पे क्लिक करके, प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक किया। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं व्यूअर्स पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ कि इस समय हमारी प्रोफाइल कैसी दिख रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे प्रोफाइल पर यहाँ पे add friend देखने को मिल रहा है। अब हम यहाँ पे follow का ऑप्शन लाके हम आपको दिखाने वाले हैं। अगर आप भी लाना चाहते हैं तो आप इसी तरह से ला सकते हैं। तो वीडियो को फॉलो करते रहिए और आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, बैक आ जाना है। तो अगर आप भी दोस्तों follow का ऑप्शन लगाना चाहते हैं add friend की जगह पर, तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको थ्री डॉट दिख रही होंगी, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दो सेटिंग कर लेना है, वो दोस्तों यहाँ से आपको ध्यान से देख लेना है, नहीं तो आपके प्रोफाइल पर add friend की जगह पर follow का ऑप्शन नहीं आएगा। तो यहाँ से आपको ध्यान से देख लेना है कि आखिरकार वो दो सेटिंग कौन सी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि नीचे आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ से मिलेगा प्राइवेसी सेटिंग, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद यहाँ से मिलेगा how can send you friend request, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको फ्रेंड टू फ्रेंड पे क्लिक कर देना है, यानी कि इसे टिक लगा लेना है। इतना काम करने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आप दूसरी सेटिंग आपको क्या करना पड़ेगा, तो दोस्तों दूसरी सेटिंग में आपको फिर से वही करना है। सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद फिर से सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ से नीचे आने के बाद यहाँ से मिलेगा पब्लिक पोस्ट का ऑप्शन। अगर आपके मोबाइल पर यहाँ पे पब्लिक पोस्ट का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको करना क्या है, अपनी डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर लेना है। इसका मतलब क्या है कि अभी तक आपकी डेट ऑफ बर्थ 18 साल की नहीं हुई है, तो आपको वहां से चेंज कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको पब्लिक पोस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। या दोस्तों आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं पब्लिक पोस्ट। दोस्तों आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, सभी को पब्लिश कर देना है। यहाँ पे सभी को आपको पब्लिश कर देना है। सभी को पब्लिश करने के बाद आ जाना है बैक। बैक आने के बाद मैं दोस्तों आपको दिखा देता हूँ कि अब हमारी प्रोफाइल पर कैसा देखने को मिलेगा, add friend आएगा या follow का ऑप्शन आएगा। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने थ्री डॉट पे क्लिक किया। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मैंने अपने प्रोफाइल पे क्लिक किया।
प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से व्यू एज पे क्लिक करता हूँ। व्यू एज का मतलब है कि आपकी प्रोफाइल आपके दोस्तों को कैसी दिखेगी। तो यहाँ से मैं व्यू एज पे क्लिक करता हूँ। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे प्रोफाइल पर यहाँ पे follow का ऑप्शन आ चुका है, जो कि पहले add friend यहाँ पे आता था। तो आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे follow का ऑप्शन आ चुका है। तो अगर आप भी अपने फेसबुक की प्रोफाइल पर add friend की जगह पे follow का ऑप्शन लाना चाहते हैं तो आपको इन दो सेटिंग को follow करना है और जैसे मैंने किया है ऐसे ही आपको करना है, तभी आप अपने फेसबुक की प्रोफाइल पर add friend की जगह पर follow का ऑप्शन ला सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार फेसबुक की प्रोफाइल पर add friend की जगह पर follow का ऑप्शन कैसे लगाते हैं। दोस्तों अगर आपको पता चल गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।